हेलो, स्वागत है आपका free GK Quiz चैनल पे। मेरा नाम है किरण भावर। आज के इस वीडियो में हम पुरस्कार और सम्मान से जुड़े हुए 50 महत्वपूर्ण प्रश्न कवर करेंगे। यहाँ पर हम जनवरी से लेकर तक के अप्रैल के जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न हैं, चाहे वह खेल से संबंधित हो, फिल्म से संबंधित हो, राष्ट्रीय या फिर अंतर्राष्ट्रीय, सारे पुरस्कार के प्रश्न आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेंगे। ये काफ़ी ज़्यादा इंफॉर्मेटिव और नॉलेजेबल वीडियो है, तो वीडियो को ध्यान से पूरा ज़रूर देखिएगा। और लास्ट में क्वेश्चन पूछा है मैंने आपसे, जिसका आंसर आपको कमेंट करना है। तो चलिए अब शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। आपको भी आंसर गैस करना है और बताइए, पद्म विभूषण 2024 कितने लोगों को दिया गया? याद रखिएगा 5 लोगों को। ठीक है, पद्म विभूषण 2024 5 लोगों को दिया गया है। अब इनके बारे में भी जानते हैं और एक्स्ट्रा पॉइंट्स भी कवर करेंगे। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने 2024 के लिए 132 पद्म पुरस्कारों की मंजूरी दी। 132 में से 5 तो पद्म विभूषण है, याद रखिएगा, 17 पद्म भूषण है और 110 इसमें पद्मश्री पुरस्कार शामिल है ना। 132 लोगों को दिया गया है पद्म पुरस्कार साल 2023 में। आपको याद रखना है, प्रश्न यहाँ से एग्जाम में 100% पूछा जाएगा। देखिए, जो 5 व्यक्ति है जिन्हें पद्म अवार्ड दिया गया है, पद्म विभूषण अभी 5 लोगों को, तो ये कौन-कौन है, इनका नाम देख लेते हैं ना। पद्म विभूषण दिया गया है पूर्व उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू इन्हें, दिग्गज अभिनेत्री वैजयंती माला इन्हें, प्रसिद्ध नृत्यांगना पद्मा सुब्रमण्यम इन्हें दिया गया है, दिग्गज अभिनेता चिरंजीवी इन्हें दिया गया, सुलभ शौचालय के फाउंडर बिंदेश्वर पाठक हैं, इन्हें मरणोपरांत दिया गया है। ठीक है, ये सुलभ शौचालय के फाउंडर हैं बिंदेश्वर पाठक, इन्हें मरणोपरांत मिला है, याद रखिएगा। ठीक है, एक और बार रिवीजन कर लेते हैं। कितने 132 लोगों को दिया गया, जिसमें से 5 तो पद्म विभूषण है, ठीक है, 5 पद्म विभूषण, 17 यहाँ पर पद्म भूषण है और याद रखिएगा 110 यहाँ पर क्या है, पद्मश्री पुरस्कार है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है Indians masters national badminton championship 2024 में 2 स्वर्ण पदक किसने जीते हैं? तो देखिए इसमें 2 स्वर्ण पदक जीते हैं नाहिद दिवेचा ने। ठीक है, नाहिद दिवेचा ने। डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं। महाराष्ट्र के नाहिद दिवेचा ने पंचकूला में Indian masters national badminton championship 2024 में 2 स्वर्ण पदक जीते। बॉम्बे जिमखाना की सदस्य और शटल क्रेज अकादमी से जुड़ी दिवेचा ने हरियाणा की सुनीता सिंह पवार को सीधे सेटों में हराकर महिला 50 एकल खिताब अपने नाम किया है। ठीक, अब आगे बढ़ते हैं। Boxing sub junior national championship का टाइटल किस टीम ने जीता है? तो यह जीता है हरियाणा ने। याद रखिएगा, boxing sub junior national championship का टाइटल हरियाणा ने जीता। देखिए, हरियाणा ने boxing sub junior national championship में 19 पदकों की शानदार संयुक्त बढ़त के साथ बालक और बालिकाएं दोनों श्रेणियों में टीम खिताब जीता है। दिल्ली दूसरे और महाराष्ट्र यहाँ पर तीसरे स्थान पर रही है। अगला सवाल, हाल ही में चैंपियनशिप में सीसीआई बिलियर्ड्स क्लासिक का खिताब किसने जीता? तो यह जीता है पंकज आडवाणी ने। आपको याद रखना है, पंकज आडवाणी ने जीता है सीसीआई बिलियर्ड्स क्लासिक का खिताब। देखिए, पंकज आडवाणी इन्होंने मुंबई में all India CCI billiards classic में डेविड ओजियर को फाइनल में हरा करके अपना खिताब सफलतापूर्वक बचाया। यह जो जीत है इस स्थान पर आडवाणी की लगातार चौथी जीत रही है। आडवाणी को विजेता ट्रॉफी और दो लाख पचास हजार रुपये का नकद पुरस्कार इसमें मिला है। अगला सवाल है हमारा, मियामी ओपन 2024 का पुरुष युगल खिताब किस जोड़ी ने जीता? तो याद रखिएगा, मियामी ओपन 2024 का पुरुष युगल का खिताब मैट एबडेन और रोहन बोपन्ना इन्होंने जीता है। ठीक है, देखिए डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं। शीर्ष भारतीय टेनिस खिलाड़ी कौन है? रोहन बोपन्ना, आपको याद रखना है। इन्होंने अपने ऑस्ट्रेलियाई साथी मैट एबडेन के साथ मिलकर मियामी ओपन का पुरुष युगल खिताब जीता। इस साल के शुरुआत में बोपन्ना ने ऑस्ट्रेलियन ओपन में भी अपना पहला युगल ग्रैंड स्लैम जीता है। आपको ये याद रखना है। देखिए, इनसे जुड़े हुए प्रश्न एग्जाम में आने वाले हैं। रोहन बोपन्ना से जुड़ा हुआ प्रश्न एग्जाम में जरूर पूछा जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेशनल इवेंटिंग चैंपियनशिप में व्यक्तिगत खिताब किसने जीता? तो व्यक्तिगत खिताब जीता है स्थवी अस्थाना ने। ठीक है, देखिए डिटेल में डिस्कस करते हैं। स्थवी अस्थाना ने नेशनल इवेंटिंग चैंपियनशिप में व्यक्तिगत वर्ग जीता। चैंपियनशिप नई दिल्ली में आर्मी पोलो और राइडिंग सेंटर में संपन्न हुई थी। नेक्स्ट है, हाल ही में भारत के शीर्ष रैंक वाले शतरंज खिलाड़ी कौन बने हैं? बताइए आंसर क्या होगा? तो वो है अर्जुन एरिगेसी। ये बने हैं भारत में शीर्ष रैंक वाले शतरंज खिलाड़ी, है ना। अभी अप्रैल 2024 की हम बात कर रहे हैं। देखिए, मार्च के युवा शतरंज खिलाड़ी अर्जुन एरिगेसी भारत के शीर्ष रैंक वाले शतरंज खिलाड़ी हैं। एरिगेसी दुनिया में नौवें स्थान पर हैं और उन्होंने इस मामले में पांच बार के विश्व चैंपियन जो है ना विश्वनाथन आनंद, इनको पीछे छोड़ दिया है। अगला सवाल, 2024 जापानी ग्रैंड प्रिक्स किसने जीता? बताइए, किनका नाम हम बार बार सुनते हैं फार्मूला वन के लिए? मैक्स वर्स्टेपन। ठीक है, इन्होंने जीता है मैक्स वर्स्टेपन ने जापानी ग्रैंड प्रिक्स 2024।
देखिए, मैक्स वर्स्टेपन ने 2024 से जापानी ग्रैंड प्रिक्स में जीत हासिल की है। उन्होंने लगभग पूरी रेस में नेतृत्व करते हुए फार्मूला वन में अपना प्रभुत्व प्रदर्शित किया। उनके रेडबुल टीम के साथी हैं सर्जियो पेरेज, वे दूसरे स्थान पर रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बताइएगा, पंद्रहवीं सी I D C Vishwakarma पुरस्कार 2024 से किसे सम्मानित किया गया? तो देखिए यहाँ पर आंसर सी सही हो जाएगा, अडानी ग्रीन को सम्मानित किया गया है। देखिए, निर्माण उद्योग विकास परिषद द्वारा स्थापित पंद्रहवीं सी I D C Vishwakarma पुरस्कार 2024 में S J V N limited ने दो प्रतिष्ठित पुरस्कार जीते हैं। एस जे वी एन को सामाजिक विकास और प्रभाव पैदा करने के लिए अचीवमेंट अवार्ड और C I D C partners in progress trophy से सम्मानित किया गया। आगे बढ़ेंगे, राष्ट्रीय खो खो चैंपियनशिप 2023-24 का पुरुष टाइटल किसने जीता बताइए? यह किसने जीता है? चार ऑप्शन आपके पास, थोड़ा आप भी गेस कीजिएगा ताकि आ, कितना सही आंसर आप खुद से भी लगा सकते हैं ये पता चलेगा, है ना। देखिए यहाँ पर आंसर सी सही हो जाएगा, महाराष्ट्र, है ना। राष्ट्रीय खो खो चैंपियनशिप 2023-24 का पुरुष टाइटल खिताब महाराष्ट्र ने जीता। देखिए यहाँ से प्रश्न आने वाले हैं आपके एग्जाम में, तो ध्यान से देखिए। देखिए फिफ्टी सिक्स्थ राष्ट्रीय खो खो चैंपियनशिप 2023-24 में महाराष्ट्र की टीम ने क्लीन स्वीप करते हुए पुरुष और महिला दोनों खिताब अपने नाम किए। इस चैंपियनशिप का आयोजन दिल्ली के करनैल सिंह स्टेडियम और इंदिरा गांधी इंडोर स्टेडियम में किया गया। विजेता टीम को तीन लाख रुपए नकद और एक ट्रॉफी मिली इसमें। नेक्स्ट है मियामी ओपन 2024 का पुरुष एकल खिताब किसने जीता? तो यह जीता है जैनिक सिनर ने। किसने? जैनिक सिनर ने जीता मियामी ओपन 2024 का खिताब। देखिए एक्स्ट्रा पॉइंट्स, इतालवी पेशेवर टेनिस खिलाड़ी जैनिक सिनर ने शानदार प्रदर्शन करते हुए मियामी ओपन 2024 का खिताब अपने नाम किया। सिनर ने फाइनल में ग्रिगोर दिमित्रोव को हराया है। अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। टाइम्स पावर आइकन 2024 पुरस्कार किससे मिला? यह पुरस्कार मिला है विजय जैन को। किसे मिला? विजय जैन को। देखिए स्टार स्टेट के प्रबंध निदेशक श्री विजय जैन को प्रतिष्ठित टाइम्स पावर आइकन 2024 पुरस्कार के लिए चुना गया। हाल ही में नोएडा में आयोजित पुरस्कार समारोह का आयोजन द टाइम्स ग्रुप द्वारा किया गया था। विजय जैन को रियल एस्टेट क्षेत्र में उनके दूरदर्शी नेतृत्व और उत्कृष्ट उपलब्धियों के लिए यह सम्मानित किया गया। नेक्स्ट है वर्ष 2024 का अंतर्राष्ट्रीय संस्कृति पुरस्कार किसे मिला? तो यह मिला है मीना चरांदा को। ठीक है, मीना चरांदा को मिला है। अब देखिए डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं। दिल्ली विश्वविद्यालय के कालिंदा कॉलेज की प्राचार्य प्रोफेसर मीना चरांदा को वर्ष 2024 का अंतर्राष्ट्रीय संस्कृति पुरस्कार मिला। उन्हें शिक्षा, समाज सेवा और राजनीति विज्ञान अनुसंधान के क्षेत्र में उनके उल्लेखनीय योगदान के लिए मान्यता दी गई।
नेक्स्ट है codependent living in the shadow of AI पुस्तक के लेखक कौन है, जिसे 2024 में नॉन फिक्शन के लिए प्रथम महिला पुरस्कार के लिए चुना गया? तो यह चुना गया है मधुमिता मुर्गिया को। ठीक है, मधुमिया, मधुमिता मुर्गिया को यह अवार्ड मिला। देखिए, जो पुस्तक है मानव समाज पर एआई के प्रभाव की पड़ताल करती है, इसकी शक्ति, खामियां और शोषणकारी प्रकृति पर प्रकाश डालती है। मुर्गिया का कार्य यह उजागर करता है कि एआई व्यक्तिगत और सामूहिक एजेंसी को कैसे प्रभावित कर सकते हैं। यह पुस्तक पिकाडोर द्वारा प्रकाशित की गई है और हाल ही में भारत में यह जारी की गई। नेक्स्ट है Norwegian Academy of Science and Letters द्वारा 2024 के एबल पुरस्कार के लिए किसे सम्मानित किया गया? तो यह सम्मान मिला है मिशेल टेलग्रांड को। ठीक है, मिशेल टेलग्रांड को यह सम्मान दिया गया। देखिए, फ्रांस के पेरिस स्थित French National Centre for Scientific Research के मिशेल टेलग्रांड को 2024 के लिए एबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया। मिशेल टेलग्रांड को गणितीय गणितीय भौतिकी और सांख्यिकी में उत्कृष्ट अनुप्रयोगों के साथ संभाव्यता सिद्धांत और कार्यात्मक विश्लेषण में उनके अभूतपूर्व योगदान के लिए प्रतिष्ठित पुरस्कार मिला। नेक्स्ट 2024 संगीत कलानिधि पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बताइए आंसर क्या होगा? संगीत कलानिधि पुरस्कार से सम्मानित किया गया है टी एम कृष्णा को। ठीक है, किसे? टी एम कृष्णा को। देखिए, टी एम कृष्णा को संगीत में उनकी उत्कृष्टता और सामाजिक सुधार के लिए एक उपकरण के रूप में संगीत के उपयोग के लिए मान्यता दी गई। टी एम कृष्णा को संगीत और सामाजिक सक्रियता में उनके योगदान के लिए कई पुरस्कार मिले हैं, जिनमें 2016 का प्रतिष्ठित रेमन मैग्सेसे पुरस्कार भी शामिल है। देखिए, अगला सवाल, PV Narasimha Rao memorial award हाल ही में किसे दिया गया? बताइए। तो यह दिया गया है रतन टाटा को, है ना। PV Narasimha Rao memorial award Ratan Tata को मिला। देखिए, टाटा सन्स के पूर्व अध्यक्ष रतन टाटा को उनके उत्कृष्ट परोपकारी योगदान के लिए प्रतिष्ठित पीवी नरसिम्हा राव मेमोरियल पुरस्कार से सम्मानित किया गया। यह जो अवार्ड है सामाजिक और मानवीय कल्याण में समर्पित लोगों को प्रदान किया जाता है। ठीक है, आपने सुना होगा कि रतन टाटा बहुत ज़्यादा पैसे दे देते हैं, बांट देते हैं, ठीक है, मदद के लिए। नेक्स्ट है सऊदी अरब ग्रैंड प्रिक्स 2024 किसने जीता है? तो यह जीता है मैक्स वर्स्टेपन ने, है ना। मैक्स वर्स्टेपन ने सऊदी अरब ग्रैंड प्रिक्स 2024 जीता। देखिए, 2024 Saudi Arabian grand prix 9 मार्च 2024 को सऊदी अरब में जद्दा कॉर्निश सर्किट में आयोजित एक फार्मूला वन मोटर रेस थी। मैक्स वर्स्टेपन ने पोल पोजीशन से रेस जीती है, अपना सोवा पोडियम हासिल किया है और यह उनकी लगातार नौवीं जीत रही है और इस सीजन की यह दूसरी जीत थी।
नेक्स्ट है, किस टीम ने फाइनल में दिल्ली कैपिटल्स को हराकर महिला प्रीमियर लीग डब्ल्यूपीएल का खिताब जीता? बताइए, प्रश्न आने वाला है यह एग्जाम में। तो ये जीता है रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर ने। ठीक है, देखिए डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं। डब्ल्यू पी एल 2024 फाइनल मैच में टॉस जीतकर पहले बैडमिंटन करते हुए दिल्ली की टीम 113 रन पर ऑल आउट हो गई थी। इसके जवाब में आर सी आर सी बी ने तीन गेंद शेष रहते हुए दो विकेट के नुकसान पर लक्ष्य हासिल कर डब्ल्यू पी एल 2024 का खिताब अपने नाम किया। उपविजेता है दिल्ली कैपिटल्स और सबसे मूल्यवान खिलाड़ी बनी है इसमें दीप्ति शर्मा। देखिए ऑरेंज कैप किसे मिली है? एलिसे पेरी को, और पर्पल कैप मिली है श्रेयंका पाटिल को, है ना। ये सब आपको याद रखना है, प्रश्न यहाँ से भी आते हैं। नेक्स्ट मार्च 2024 एफआईएच विश्व रैंकिंग के अनुसार भारत की पुरुष और महिला हॉकी टीमों का स्थान कौन सा है? तो देखिए पुरुष की बात करें तो चौथे और महिला है नौवें स्थान पर, है ना। एफआईएच विश्व रैंकिंग के अनुसार भारत की यह टीमें यहाँ है। देखिए भारत की पुरुष हॉकी टीम नवीनतम एफआईएच विश्व रैंकिंग में चौथे स्थान पर और वहीं महिला हॉकी टीम की बात करें तो एफआईएच विश्व रैंकिंग में यह नौवें स्थान पर है। पुरुष वर्ग में शीर्ष स्थान वाली टीम नीदरलैंड है, जबकि महिला वर्ग में नीदरलैंड ही है। ठीक है, यहाँ पर महिला पुरुष में दोनों कौन है टॉप पर? नीदरलैंड्स। बताइए आंसर, रणजी ट्रॉफी 2024 का खिताब किसने जीता? आएगा यह प्रश्न भी एग्जाम में, बहुत बार आ चुका है, हर साल रिपीट होता है, किसी ना किसी शिफ्ट में यह प्रश्न आता है। बताइए आंसर बी सही है, मुंबई। ठीक है, रणजी ट्रॉफी 2024 का खिताब मुंबई ने जीता। देखिए रणजी ट्रॉफी 2024 विनर मुंबई और विदर्भ के बीच रणजी ट्रॉफी 2024 का फाइनल मुकाबला मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में खेला गया था। देखिए प्रश्न यहाँ पर ऐसे भी घुमा के आते हैं कि ये जो फाइनल मुकाबला है कौन से स्टेडियम में खेला गया था, इसलिए हम यहाँ पर सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी कवर करवा रहे हैं। देखिए मुंबई ने विदर्भ को 169 रनों के अंतर से हराया। इस सीजन में मुंबई के कप्तान अजिंक्य रहाणे थे। चलिए नेक्स्ट है, क्रिटिक्स चॉइस अवार्ड 2024 के छठे संस्करण में किस फिल्म ने शीर्ष सम्मान जीता है? तो यह बारहवीं फेल ने शीर्ष सम्मान जीता। देखिए क्रिटिक्स चॉइस अवार्ड 2024 मुंबई ने क्रिटिक्स चॉइस अवार्ड के छठे संस्करण की मेजबानी की। विक्रांत मैसी और विधु विनोद चोपड़ा द्वारा निर्देशित बारहवीं फेल ने सर्वश्रेष्ठ फीचर फिल्म का पुरस्कार जीता। विक्रांत मैसी को बारहवीं फेल में उनकी भूमिका के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेता की ट्रॉफी ट्रॉफी मिली है, है ना। नेक्स्ट है, ऑस्कर अवार्ड 2024 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड किसने जीता? तो यह जीता है किलियन मर्फी ने। किसने जीता है? किलियन मर्फी ने जीता है।
देखिए एकेडमी अवार्ड्स 2024 96th academy awards की घोषणा की गई। लॉस एंजल्स में डॉल्बी थिएटर में इस अवार्ड समारोह का आयोजन हुआ। क्रिस्टोफर नॉलन द्वारा निर्देशित ओपनहाइमर ने इस अवार्ड शो में, इस अवार्ड शो में नौ अवार्ड सॉरी सात अवार्ड जो हैं, कितने? सात अवार्ड जो है अपने नाम किए। ठीक है, ओपनहाइमर ने सात अवार्ड अपने नाम किए हैं। और देखिए, फिल्म ओपनहाइमर के लिए किलियन मर्फी को सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड दिया गया, बार्बी को ओरिजिनल सॉन्ग का अवार्ड मिला और what was I made for गाने के लिए बिली एलिश को और फिनीस को यह अवार्ड मिला है। ठीक है, ओरिजिनल सॉन्ग का। आगे बढ़ते हैं, मिस वर्ल्ड 2024 का खिताब किसने जीता बताइए? तो यह जीता है क्रिस्टीना पिस्कोवा ने। ठीक है, क्रिस्टीना पिस्कोवा ने जीता मिस वर्ल्ड 2024 का खिताब। प्रश्न आते हैं एग्जाम में यहाँ से भी। देखिए, इस बार जो है इकहत्तरवीं मिस वर्ल्ड का आयोजन मुंबई में किया गया था, हमारे भारत देश में हुआ है, जिसमें चौबीस वर्षीय चेक रिपब्लिक की क्रिस्टीना पिस्कोवा ने मिस वर्ल्ड का ताज अपने नाम किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में मिस वर्ल्ड ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है? तो यह सम्मानित किया गया है नीता अंबानी को। ठीक है, नीता अंबानी को सम्मानित किया गया। देखिए, इकहत्तरवीं मिस वर्ल्ड फिनाले में रिलायंस फाउंडेशन के चेयरपर्सन नीता अंबानी को ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड से सम्मानित किया गया। नीता को beauty with purse purpose humanitarian award दिया गया है। और देखिए, इस बार मिस वर्ल्ड फिनाले का जो आयोजन है भारत में किया गया था। नेक्स्ट है, वर्ष 2022 और 2023 के लिए संगीत नाटक अकादमी नाटक अकादमी जो है पुरस्कार के लिए कितने कलाकारों का कलाकारों का चयन हुआ है? तो याद रखिएगा 92। ठीक है, 92 कलाकारों को यह सम्मान दिया गया। संगीत नाटक अकादमी पुरस्कारों वर्ष 2022-23 के लिए देखिए, संगीत हो गया, नृत्य, रंगमंच, पारंपरिक लोक, आदिवासी संगीत, नृत्य, रंगमंच, कठपुतली और प्रदर्शन कला में समग्र योगदान, छात्रवृत्ति जैसे विभिन्न क्षेत्रों में कलाकारों का चयन किया गया। ये जो पुरस्कार है 1952 से प्रदान किए जा रहे हैं। संगीत नाटक अकादमी फेलोशिप और पुरस्कार भारत के माननीय राष्ट्रपति द्वारा प्रदान किए जाते हैं, आपको याद रखना है। ठीक है, संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार जो है यह राष्ट्रपति जी के द्वारा दिए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुनर्योजित चिकित्सा और स्टेम सेल अनुसंधान में उनके अग्रणी कार्य के लिए महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो देखिए, यह सम्मान मिला है प्रदीप वी महाजन को। ठीक है, देखिए एक्स्ट्रा पॉइंट्स। महाजन को भारत में कोविड नाइन्टीन संकट से निपटने और विभिन्न चिकित्सा स्थितियों के इलाज में उनके योगदान के लिए मान्यता मिली है। वह कुर्दिस्तान में सैनिकों को स्टेम सेल थेरेपी के माध्यम से चिकित्सा सहायता प्रदान कर रहे हैं और मॉरिशस और अफ्रीका के अस्पताल जो हैं, वहाँ वहाँ के जो अस्पताल हैं, उनके निर्माण में भी यह सहायता कर रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Scottish junior open squash under 19 का टाइटल किस खिलाड़ी ने जीता? तो किस खिलाड़ी ने जीता है? तो याद रखिएगा अनाहत सिंह ने जीता है Scottish junior open squash under 19 का टाइटल। देखिए इंपॉर्टेंट पॉइंट, राष्ट्रीय स्क्वैश चैंपियनशिप 2023 में महिला एकल का खिताब इन्होंने जीता। 2023 ब्रिटिश जूनियर ओपन स्क्वैश में अंडर 15 गर्ल्स कैटेगरी में भी यह पदक जीत चुकी हैं, ठीक है। और देखिए 2023 में एशियाई जूनियर स्क्वैश चैंपियनशिप में अंडर 17 गर्ल्स कैटेगरी में भी यह इन्होंने स्वर्ण पदक जीता। ये 14 साल की उम्र में बर्मिंघम में आयोजित 2022 राष्ट्रमंडल खेलों के लिए भारतीय दल की सबसे कम उम्र की यह सदस्य रही हैं, ठीक है। क्या नाम है? अनाहत सिंह, जिन्होंने Scottish junior open squash under 19 का टाइटल अभी जीता। नेक्स्ट है, पी इंदिरा देवी को 2023 में Indian society of agricultural economics fellow की उपाधि से क्यों सम्मानित किया गया? तो देखिए यहाँ पर आंसर डी हो जाएगा। इन्हें यह सम्मान दिया गया है कृषि अर्थशास्त्र और ग्रामीण विकास में उत्कृष्ट उपलब्धियों के लिए। एक्स्ट्रा पॉइंट देखिएगा, यह शीर्षक कृषि अर्थशास्त्र और ग्रामीण विकास में विकास के क्षेत्र में उनकी उत्कृष्ट उपलब्धियों को मान्यता देता है। वह यह सम्मान पाने वाली पहली केरलवासी है जिन्हें कृषि अर्थशास्त्रियों की एक प्रतिष्ठित पैनल द्वारा चुना गया। नेक्स्ट है, अंतिम वोट गिनती में लियोनेल मेसी को महत्वपूर्ण अंतर से हराकर 2023 के लिए puberty athlete of the year का खिताब किसने जीता? तो यह जीता विराट कोहली ने, ठीक है। लियोनेल मेसी को हराकर के विराट कोहली ने यह खिताब अपने नाम किया। कोहली ने लियोनेल मेसी को 78% वोटों से हराकर खिताब हासिल किया, जबकि मेसी को अंतिम वोट में 22% वोट ही मिले। नेक्स्ट है, कॉरपोरेट सामाजिक जिम्मेदारी के लिए राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार 2023 किसे प्रदान किया जाएगा? तो यह मिलेगा उड़ीसा माइनिंग कॉरपोरेट लिमिटेड को, है ना।
देखिए, उड़ीसा माइनिंग कॉरपोरेट लिमिटेड को कॉरपोरेट सामाजिक जिम्मेदारी के माध्यम से खेलों को प्रोत्साहन की कैटेगरी में सम्मानित किया गया। 9 जनवरी को राष्ट्रपति भवन में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू विजेताओं को इन्होंने सम्मानित किया है, है ना, किया जा चुका है। चलिए नेक्स्ट है, एशियाई ओलंपिक क्वालिफायर में पुरुषों की 10 मीटर एयर पिस्टल टीम स्पर्धा का स्वर्ण पदक किस टीम ने जीता है? तो देखिए आंसर बी सही हो जाएगा, भारत भारत देश की टीम ने यह जीता है। एशिया ओलंपिक क्वालिफायर में पुरुषों की 10 मीटर एयर पिस्टल टीम स्पर्धा का स्वर्ण पदक। देखिए वरुण तोमर, अर्जुन सिंह चीमा और उज्जवल मलिक की भारतीय टीम ने कुल 1740 का स्कोर बनाकर शीर्ष स्थान हासिल किया। ईरान ने रजत पदक जीता, वहीं कोरिया ने कांस्य पदक जीता है इसमें, है ना। चलिए नेक्स्ट है, स्वच्छता सर्वेक्षण 2023 में एक लाख से अधिक आबादी की कैटेगरी में सबसे स्वच्छ शहर का पुरस्कार किसे मिला? तो देखिए हमारे मध्य प्रदेश के इंदौर को मिला है और गुजरात के सूरत को मिला है, ठीक है। देखिए इंदौर को लगातार सातवीं बार यह पुरस्कार मिला है। इस कैटेगरी में नवी मुंबई को तीसरा स्थान मिला। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने नई दिल्ली में भारत मंडपम में स्वच्छ सर्वेक्षण 2023 पुरस्कार प्रदान किया, ठीक है। अगला सवाल है हमारा, स्वच्छ सर्वेक्षण 2023 में किन दो शहरों को सबसे स्वच्छ गंगा शहर का अवार्ड मिला? तो वाराणसी और प्रयागराज को मिला है सबसे स्वच्छ गंगा शहर का अवार्ड। देखिए उत्तर प्रदेश के वाराणसी और प्रयागराज में सबसे स्वच्छ गंगा शहर के रूप में चुना गया। मध्य प्रदेश में महू छावनी बोर्ड ने सबसे स्वच्छ छावनी शहर का पुरस्कार भी जीता है। नेक्स्ट है, मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड 2023 में किन किन खिलाड़ियों को सम्मानित किया गया? तो याद रखिएगा चिराग शेट्टी और सात्विक साईराज रंकी रेड्डी, ये दोनों बैडमिंटन के खिलाड़ी हैं। इन्हें मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड 2023 में सम्मानित किया गया। मेजर ध्यानचंद खेल रत्न की हम बात करें तो मेजर ध्यानचंद खेल रत्न की स्थापना हुई है 1991 से 92 के बीच में। यह खिलाड़ियों को पिछले चार वर्षों की अवधि में किसी खिलाड़ी द्वारा सबसे उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए दिया जाता है। पुरस्कार में एक पदक, एक प्रमाण पत्र और 25 लाख रुपए नकद होते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, कुवेंपु राष्ट्रीय पुरस्कार 2023 के लिए किसे चुना गया? तो याद रखिएगा शीर्षेंदु मुखोपाध्याय को चुना गया है। डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं। शीर्षेंदु मुखोपाध्याय ने बंगाली भाषा में अपने कार्यों के माध्यम से भारतीय साहित्य में महत्वपूर्ण योगदान दिया। कुवेंपु राष्ट्रीय पुरस्कार 2023 में 5 लाख रुपए का नगद पुरस्कार, एक रजत पदक और एक प्रशस्ति पत्र इसमें शामिल है, ठीक है। ये सारी चीज़ें दी गई हैं। नेक्स्ट देखिएगा, भारत के पहले डार्क स्काई पार्क का खिताब किस टाइगर रिजर्व ने जीता? आंसर आप बताइए।
देखिए यहाँ पर आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी वाला, ठीक है। पेंच टाइगर रिजर्व जो है ये भारत का पहला डार्क स्काई पार्क है, है ना, डार्क स्काई पार्क। देखिए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। महाराष्ट्र का पेंच टाइगर रिजर्व भारत का पहला और एशिया का पांचवा डार्क स्काई पार्क वाला टाइगर रिजर्व बना। स्काई डार्क स्काई पार्क से रात्रि आकाश की सुरक्षा करने और प्रकाश प्रदूषण को कम करने में मदद मिलती है। चलिए नेक्स्ट है, जाग्रेब जाग्रेब ओपन 2024 कुश्ती टूर्नामेंट में किस भारतीय ने 57 किलोग्राम कैटेगरी में गोल्ड मेडल जीता? तो जीता है अमन सहरावत ने। याद रखिएगा, अमन सहरावत ने जीता है 57 किलोग्राम कैटेगरी में गोल्ड मेडल, ठीक है, जाग्रेब ओपन 2024 कुश्ती टूर्नामेंट में। देखिए मौजूदा एशियाई चैंपियनशिप अमन सहरावत ने क्रोएशिया में जाग्रेब ओपन 2024 कुश्ती टूर्नामेंट में पुरुषों की 57 किलोग्राम में स्वर्ण पदक जीता इस कैटेगरी में। चलिए नेक्स्ट है, किसे सर्वश्रेष्ठ फीफा पुरुष खिलाड़ी के अवार्ड से सम्मानित किया गया? तो यह लियोनेल मेसी को मिला है अवार्ड, ठीक है। देखिए अर्जेंटीना के सुपरस्टार हैं लियोनेल मेसी, इन्हें एक बार फिर से सर्वश्रेष्ठ फीफा पुरुष खिलाड़ी का पुरस्कार मिला। पिछले चार साल में यह तीसरी बार है जब मेसी को यह अवार्ड मिला है, फीफा पुरुष खिलाड़ी, है ना, सर्वश्रेष्ठ फीफा पुरुष खिलाड़ी का अवार्ड। स्पेन और बार्सिलोना की स्ट्राइकर एटेना बोनमती को सर्वश्रेष्ठ फीफा महिला खिलाड़ी का पुरस्कार दिया गया। महिला खिलाड़ी में इन्हें और पुरुष में लियोनेल मेसी को। चलिए नेक्स्ट है, एशिया शूटिंग चैंपियनशिप 2024 में पुरुषों की 25 मीटर स्टैंडर्ड पिस्टल इवेंट में किसने गोल्ड मेडल जीता? तो यह जीता है योगेश सिंह ने गोल्ड मेडल, ठीक। देखिए एक्स्ट्रा पॉइंट्स। इंडोनेशिया के जकार्ता में आयोजित एशियाई शूटिंग चैंपियनशिप 2024 में पुरुषों की 25 मीटर स्टैंडर्ड पिस्टल इवेंट में भारत के निशानेबाज योगेश सिंह ने गोल्ड मेडल जीता है। मंगलोई निशानेबाज ने रजत पदक जीता और कजाकिस्तान के निशानेबाज ने इसमें कांस्य पदक जीता। अगला सवाल देखिएगा, असम राज्य के सर्वोच्च सम्मान असम वैभव से किसे सम्मानित किया जाएगा? देखिए आंसर यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन सी वाला, ठीक है, याद रखिएगा रंजन गोगोई को, ठीक है, रंजन गोगोई को असम वैभव से सम्मानित किया गया। देखिए असम के मुख्यमंत्री हिमंत विश्व शर्मा ने हाल ही में घोषणा की है कि पूर्व chief justice of India CJI और राज्यसभा सांसद रंजन रंजन गोगोई को असम वैभव पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। असम वैभव राज्य का सर्वोच्च नागरिक सम्मान सीजेआई रंजन गोगोई की अध्यक्षता वाली पांच बेंच की पांच जज की जो बेंच है, इन्होंने 2019 में अयोध्या राम मंदिर पर अहम निर्णय लिया था।
नेक्स्ट है, मानसिंह ने एशियाई मैराथन चैंपियनशिप जीती। एशियाई मैराथन चैंपियनशिप 2024 कहाँ पर आयोजित हुई थी? तो याद रखिएगा हांगकांग में आयोजित हुई थी, जिसमें मानसिंह विजेता रहे। देखिए, एशियाई मैराथन खिताब जीतने वाले केवल दूसरे भारतीय बने कौन? मानसिंह। गोपी थोनाकल 2017 में एशियाई मैराथन चैंपियनशिप का खिताब जीतने वाले पहले भारतीय पुरुष थे। ये सारे पॉइंट्स आपको याद रखना है एक्स्ट्रास। चलिए नेक्स्ट है, देश के किस पूर्व उप प्रधानमंत्री और दिग्गज बीजेपी नेता को भारत रत्न 2024 सम्मान मिला है? यह मिला है लालकृष्ण आडवाणी को। ठीक है, लालकृष्ण आडवाणी को। देखिए, हाल ही में लालकृष्ण आडवाणी को यह अवार्ड मिला है। अब थोड़ा सा इनके बारे में जानते हैं। आडवाणी का जन्म हुआ था 8 नवंबर 1927 को कराची में। 1942 में 14 साल की उम्र में वो आरएसएस में जुड़े। 6 अप्रैल 1980 में आडवाणी ने भारतीय जनता पार्टी बीजेपी का गठन किया और 2015 में इन्हें पद्म विभूषण से भी सम्मानित किया गया था। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन को भारत रत्न 2024 से सम्मानित किया गया। वह किस क्षेत्र के प्रसिद्ध नेता थे? तो यह प्रसिद्ध नेता थे कृषि के। ठीक है, कृषि के प्रसिद्ध नेता रहे हैं कृषि क्षेत्र में। देखिए, डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन का जन्म हुआ था 7 अगस्त 1925 को तमिलनाडु में हुआ। स्वामीनाथन आनुवांशिक वैज्ञानिक रहे हैं, जिन्हें भारत की हरित क्रांति का जनक माना जाता है ना। वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट। हरित क्रांति कार्यक्रम के तहत ज़्यादा उपज देने वाले गेहूं और चावल के बीज खेतों में इन्होंने लगाए थे। डॉक्टर स्वामीनाथन को 1967 में पद्मश्री, 1972 में पद्म विभूषण और 1989 में पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया। 28 सितंबर 2023 को उनका निधन हो गया था। नेक्स्ट है, भारत में आर्थिक सुधार 1991 के दौरान प्रधानमंत्री कौन थे जिन्हें हाल ही में भारत रत्न दिया गया? तो यह दिया गया है पीवी नरसिम्हा राव को। याद रखिएगा, पर पीवी नरसिम्हा राव को भी अवार्ड दिया गया। अभी 2024 में भारत रत्न 5 लोगों को दिया गया है ना। वैसे अलग से वीडियो मैंने बताई है, बना रखी है, डिटेल में सारी चीज़ें एक्सप्लेन करके आपको बताई थी। पीवी नरसिम्हा राव का जन्म हुआ है 28 जून 1921 को करीमनगर में हुआ था। देखिए, 1971 में 1971 से 73 तक आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे। 20 जून 1991 से 16 मई 1996 तक वे देश के नवे प्रधानमंत्री भी रह चुके हैं। और देखिए, नरसिम्हा राव के दौर में ही वित्त मंत्री मनमोहन सिंह अर्थव्यवस्था में उदारीकरण लेकर आए थे और 23 दिसंबर 2004 को उनका निधन हुआ था। ठीक है, नेक्स्ट है, किसान के मसीहा से कौन प्रधानमंत्री जाने जाते थे जिन्हें 2024 में भारत रत्न से सम्मानित किया गया? तो जाने जाते थे चौधरी चरण सिंह, ठीक है, इन्हें सम्मानित किया गया। ये किसान के मसीहा के रूप में जाने जाते थे। ये प्रधानमंत्री रह चुके हैं। 2024 में इन्हें सम्मानित किया गया भारत रत्न से। चौधरी चरण सिंह का जन्म 23 दिसंबर 1902 में उत्तर प्रदेश के मेरठ जिले के नूरपुर में जाट किसान परिवार में हुआ। 1930 में गांधी जी के सविनय अवज्ञा आंदोलन में शामिल हुए और हिंडन नदी में इन्होंने नमक बनाया था। राष्ट्रीय कृषि व ग्रामीण विकास बैंक नाबार्ड की स्थापना इन्होंने की और इन्होंने जनता दल की भी स्थापना की थी। देखिए 28 जुलाई 1979 से 14 जनवरी 1980 तक वे देश के प्रधानमंत्री रह चुके हैं। भारत के किसान राजनेता एवं पांचवें प्रधानमंत्री भी रहे हैं और 29 मई 1987 को उनका निधन हुआ था। चलिए, यहाँ पर हमने 50 महत्वपूर्ण प्रश्न किए हैं और प्रश्न एग्जाम में ज़रूर पूछे जाएंगे। अब लास्ट वाला क्वेश्चन आपके लिए, बताइए बिहार के किस पूर्व मुख्यमंत्री को भारत रत्न 2024 दिया गया? चार ऑप्शन है आपके पास, करेक्ट आंसर क्या है बताइएगा। चलिए आज की वीडियो में इतना ही। I hope यह वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई है तो हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करना और बेल नोटिफिकेशन आइकन पे ऑल प्रेस ज़रूर कर देना। जब भी हम एक न्यू वीडियो अपलोड करेंगे तो एक नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाएगा। वीडियो को लास्ट तक पूरा देखने के लिए thank you so much.